शाम जिनकी नए झगड़ों में फसादों में कटी, रात बस खुदकुशी करने के इरादों में कटी, ऐसे कमबख्तों को मरने से बचा लूं तो हंसूं।
भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो, नहीं इस भारत से मुख मोड़ जाइए। जिस मुल्क के रिवाज रीति नीति हो पसंद, उस मुल्क से ही नेज नाता जोड़ जाइए।
एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, पांच साल वाला गठबंधन दस महीने में तोड़ दिया।
सुलझा विवाद श्री राम जन्मभूमि वाला बन रहा मंदिर है जय सिया राम की। नाच नर नारी झूम धरती को चूम चूम, देवगण बोले जय जय अयोध्या धाम की।
तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम का व्याकरण पढ़ा,
क्या बात है, क्या बात है, क्या कहने, क्या
फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में, दोनों की सांसें काटी हैं समय की तेज कटारी ने।
भारत के नौजवानों भारती पुकारती है, भेदभाव छोड़कर साथ साथ आइए। दांव पे लगी है फिर भारती की लाज, आज सिंहनाद कर सोए राष्ट्र को जगाइए।
दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण शुक्ल आपको प्रणाम करता हूं। सतमोला कवियों की चौपाल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
जितना जी में आए खाओ, बस खाते ही खाते जाओ, डरने की क्या बात है जब सतमोला साथ है। टेस्ट है इसका सबसे निराला, हर दिल पर जादू कर डाला, स्वाद स्वाद में जमकर खाया सतमोला ने खूब बचाया।
खाने से डरता है क्या?
सतमोला।
नमस्कार, सतमोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। बड़े ही हर्ष का विषय है, सतमोला कवियों की चौपाल 2004 15 अगस्त से प्रारंभ हुआ, आज 18 वर्ष अपने पूर्ण करने जा रहा है। सतमोला कवियों की चौपाल आप अपने आप में एक अनूठा काव्य अनुष्ठान है, जिसमें सभी शीर्षस्थ और नवांकुर कवि कवित्रियां अपनी आहुतियां डालती हैं। जो हमारे वरिष्ठ कवि हैं, जिसको बोलते हैं यज्ञ के अंदर वो घृत आहुति डालते हैं, यानी कि उनके प्रभा मंडल से नए पुष्प पल्लवित होते हैं। आज उसकी प्रकाष्ठा है। आज आज हमारे बीच में मैं जिनको आमंत्रित करना चाहता हूं वह हैं देश की, जिनको हर समय 24 घंटे ही नहीं प्रतिपल जिनको चिंता रहती है, राष्ट्र कैसे हमारा अक्षुण्ण और ऊंचा रहे, विश्व के अंदर तिरंगा के पर कोई आँच ना आ पाए और देश में हरियाली और वसंत 24 महीने रहे, ऐसी चिंता को व्यक्त करने वाले और राष्ट्र को अपने शरीर के साथ जीने वाले और बलिदान होने की जिनके अंदर पराकाष्ठा है और जिनका जो अगर हम उपनाम कहें, हम मनिंदर सिंह बिट्टा तो उनको जानते हैं केवल कभी-कभी, लेकिन उनका जो शख्सियत है वो है जिंदा शहीद, जिनके ऊपर इतने बमों से हमले हुए, इसके बावजूद भी आज वो आज हमारे बीच में निरंतर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सतमोला कवियों की चौपाल में आप 2 वर्ष पूर्व भी आए थे और आज आप हमारे बीच में विशिष्ट यानी मुख्य अतिथि के नाते हमारे बीच में आए हैं। मैं चाहता हूं आप सतमोला कवियों की चौपाल के लिए आप पहले शुभकामना दें और कुछ मैं आपसे आज के देश के कुछ विषय पर ज्वलंत प्रश्न भी मैं करने वाला हूं, उसके लिए तब तक आप प्रिपेयर हो जाएंगे। उससे पहले हम आपसे चाहेंगे कि आप सतमोला कवियों की चौपाल के लिए आप अपना संदेश, शुभकामना संदेश दें।
सबसे पहले मैं तो सतमोला का बहुत शुक्रगुजार हूँ, मित्तल साहब का, सबका मैं शुक्रगुजार हूँ कि बार बार आप मुझे आने का मौका देते हैं। और यहाँ आने का मकसद एक होता है राष्ट्र की विचारधारा, प्रथम राष्ट्र, उसके ऊपर मुझे बुलाया जाता है तो मैं बड़ा आपका शुक्रगुजार हूँ।
बिट्टा साहब, एक बात बताइए, आपको सतमोला कवियों की चौपाल में आके कैसा अनुभव हो रहा है?
मुझे बड़ा अच्छा अनुभव होता है क्योंकि कवि आते हैं और कवि जो है वो राष्ट्र की एक शक्ति और शान और आन बान होते हैं, जो जवानों के अंदर, नई पीढ़ी के अंदर, हमारे जैसे लोगों के अंदर एक राष्ट्रभक्ति का।
नमस्कार, सतमोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। सतमोला कवियों की चौपाल आपकी अपनी चौपाल। सतमोला कवियों की चौपाल में आज आप के साथ, आप सभी दर्शकों के साथ हम 18 वर्ष पूर्ण करने जा रहे हैं, यानी 15 अगस्त 2004 को प्रारंभ हुआ ये कार्यक्रम आज वयस्क हो चुका है, जिसको भारतीय मतदाता के हिसाब से और भारतीय कानून के हिसाब से बालिग बोला जाता है, तो 18 साल का हो चुका है और 19वें वर्ष में प्रवेश करने जा रहा है। सतमोला कवियों की चौपाल में आज हमारा परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में उपस्थित हैं सरदार मनिंदर सिंह बिट्टा जी, बहुत ही सुप्रसिद्ध व्यक्तित्व है जिनको जिंदा शहीद बोला जाता है। सरदार मनिंदर सिंह बिट्टा जी हमारे साथ हैं, हमारे साथ हैं, उपस्थित हैं अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय कवि जो भवानी मित्र भवानी मैत्री संघ के आप अध्यक्ष हैं, आप sanskar भारती की दिल्ली के भी आप अध्यक्ष रहे। आपकी पाँच से छः बड़ी विश्वविख्यात पुस्तकें आपकी प्रकाशित हो चुकी हैं। आप कविता में अनूठे कई प्रकार के प्रयोग करने के लिए आप जाने माने जाते हैं। राजेश चेतन जी जो एक चेतना परिवार है, बहुत बड़ा चेतना परिवार चलाते हैं, यानी कि वो motivation स्पीकर हैं। बहुत इनके वीडियोज़ लाखों करोड़ों की संख्या में इनके देखे जाते हैं। राजेश चेतन जी हमारे बीच में, मैं जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत करता हूं। हमारे साथ हैं दिल्ली पुलिस में सहायक पुलिस आयुक्त श्री राजेंद्र कलकल जी। राजेंद्र कलकल जी motivation स्पीकर भी हैं, आप कार्टूनिस्ट भी हैं। आपकी कार्टूनिस्ट, आप एज ए कार्टूनिस्ट आपके कई कार्टून चित्र प्रदर्शनियां आपकी लगती रहती हैं। आप बहुत ही विदुषी आप व्यक्तित्व के स्वामी हैं, आप बहुत ही श्रेष्ठ कवि हैं। आज हमारे बीच में उपस्थित हैं श्री राजेंद्र कलकल जी। जोरदार ताली के साथ हम उनका स्वागत करते हैं। हमारे साथ उपस्थित हैं एक और हमारे बीच में एक पुलिस प्रशासन से हमारे बीच में एक ख्याति प्राप्त उम्दा शायर श्री आदेश त्यागी जी हमारे बीच में। आदेश त्यागी जी बहुत अच्छे शायर के होने के साथ साथ आपकी रामायण, गीता, महाभारत और पुराणों पर बहुत अच्छी पकड़ है। आप व्याख्यानों के लिए, इसके लिए आप बुलाए भी जाते हैं, आमंत्रित, सादर आमंत्रित किए जाते हैं। हम उनका समय समय पर लाभ लेते रहेंगे। आदेश त्यागी जी का मैं जोरदार तालियों के साथ हम उनका स्वागत करता हूं। और हमारे बीच में है हमारे सतमोला कवि चौपाल के प्रधान संपादक डॉक्टर भुवनेश सिंघल। भुवनेश सिंघल ओज के प्रखर हस्ताक्षर हैं, गोसेवक हैं, आप राजनीतिक क्षेत्र में भी हैं और आप मेरे प्रिय अनुज भी हैं डॉक्टर भुवनेश सिंघल जी आ, को मैं गीत के लिए सादर आमंत्रित करता हूं। तो सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूँगा राजेश चेतन जी को। राजेश चेतन जी आए और अपनी ओजस्वी वाणी से हमें लाभान्वित करें। राजेश चेतन जी।
राम ही राष्ट्र है, राष्ट्र ही राम है।
जी।
राम एक वैश्विक चरित्र है। इसको समझना हो तो दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम कंट्री इंडोनेशिया, पर जितनी रामलीला इंडोनेशिया में होती है उतनी रामलीलाएं भारत में भी नहीं होती।
जी।
तो उन कलाकारों से पत्रकारों ने पूछा, तुम तो मुसलमान हो, तुम रामलीला क्यों करते हो? और इंडोनेशिया के कलाकार जो ने जो उत्तर दिया उससे राम की शक्ति क्या है ये बात समझ में आएगी।
हम्म।
उन्होंने उत्तर दिया, हमने धर्म बदला है, पुरखे नहीं बदले।
आह, क्या बात, बहुत बढ़िया।
तब मैं कविता आपको सुनाता हूं।
जी।
मेरी कविता का शीर्षक है वनवासी राम।
राम।
सुनिएगा। माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था, मातृभूमि की रक्षा करने प्रभु को वन में जाना था।
क्या बात, क्या बात, बहुत बढ़िया।
तो किसने गंगा तट पर जाकर केवट का सम्मान किया?
हम्म।
आरक्षण के नाम पे भारत को आग लगाई गई, पंजाब फूका, राजस्थान फूका, गुजरात फूका। मेरे राम का आरक्षण क्या था मैं बताता हूं।
जी।
किसने गंगा तट पर जाकर केवट का सम्मान किया? ओ निषाद को किसने अपनी मैत्री का वरदान दिया? गिद्धराज को प्रेम प्यार से किसने गले लगाया था? भिलनी के बेरों को किसने भक्ति भाव से खाया था? वनवासी और दलित जनों पर अपना प्यार लुटाना था।
हम्म।
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बार।
केवल एक बहाना था। बहुत बढ़िया,
अगर प्यार करना है तुमको राम सिया सा प्यार करो। लोग कहते हैं ताजमहल मोहब्बत की निशानी है।
क्या बात।
मैंने कहा इसमें से मोहब्बत को अलग करो, केवल निशानी बोलो।
हम्म।
अगर मोहब्बत होती तो शाहजहां मुमताज के मरने के बाद तीन शादियां कभी नहीं करते।
क्या बात,
मोहब्बत की कोई निशानी है तो राम सेतु है।
राम सेतु।
हमारे प्रभु राम ने सीता जी की याद में समुद्र के सीने पर पुल बना दिया, मोहब्बत की निशानी वो है।
क्या बात,
अगर प्यार करना है तुमको, अगर प्यार करना है तुमको, राम सिया सा प्यार करो। वनवासी हो गई पिया संग, सीता सा व्यवहार करो। जंगल जंगल राम भटकते सीता को किसने देखा? अश्रुधार नैनों से बरसे विधि का ये कैसा लेखा। राम सिया का जीवन ही तो प्यार भरा नजराना था। माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बार।
केवल एक बहाना था। बहुत अच्छे।
बलशाली वानर जाति तो पर्वत पर ही रह जाती।
हम्म।
हनुमान जी की बड़ी पूजा करते हैं भारत के लोग। हनुमान जी के मंदिर भारत में इतने बना दिए जितने कि राम जी के भी नहीं है। राम के भक्त हनुमान, कृष्ण के भक्त अर्जुन। अर्जुन का कोई मंदिर देखा क्या? अर्जुन के मंदिर इसलिए नहीं होते, सामने नारायण खड़े हैं, अर्जुन पहचान ही नहीं रहे।
हम्म।
भगवान ने दिव्य दृष्टि दी, नहीं पहचाना। गीता सुना दी, नहीं पहचाना। आखिर भगवान ने अपना दिव्य रूप जब दिखाया तब अर्जुन को पता लगा सामने वाले पिताजी हैं। हनुमान जी को पहले दिन ही पता सामने वाले पिताजी हैं।
<laughs> बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे।
हनुमान हनुमान को समझना हो तो एक लाइन में समझना।
हम्म।
हनुमान का मतलब भारतीय सेना, हनुमान का मतलब क्या? सूचना मिली, सोचना बंद, हनुमान जी हो जाओगे।
सोचना बंद, बहुत अच्छे, क्या बात,
बलशाली वानर जाति तो पर्वत पर ही रह जाती, बाली के अत्याचारों को शायद चुप ही सह जाती। प्रभु ने मित्र बनाए वानर, जंगल पर्वत जोड़ दिए, जाति और भाषा के बंधन पल भर में ही तोड़ दिए। जन जन भारत का जुड़ जाए प्रभु ने मन में ठाना था, और माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बार।
क्या बात,
राक्षस राज हुआ धरती पर, ऋषि मुनि सब घबराते थे, दानव उनके शीश काटकर मन ही मन हर्षाते थे। हवन यज्ञ न पूर्ण होते, गुरुकुल बंद हुए सारे, तो धनुष उठाकर श्री राम ने चुन चुन कर राक्षस मारे। देव शक्तियों को भारत में फिर सम्मान दिलाना था।
क्या बात,
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बार।
केवल एक बहाना था। बहुत अच्छे,
और बोलना चाहता हूं कि लंका का सुख वैभव जिनको तनिक नहीं मन से भाया, अपनी प्यारी अवधपुरी का प्यार जिन्हें खींचे लाया, मातृभूमि और प्रजाजनों की जो आवाज समझते थे, प्रजा हेतु निज पत्नी के भी नहीं त्याग से डरते थे, मातृभूमि को स्वर्ग धाम से जिसने बढ़कर माना था, माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक।
केवल एक बहाना था। बहुत अच्छे भाई।
आखिरी का बंद सुनाता हूं।
हम्म।
वाल्मीकि रत्नाकर होते रामायण ना कह पाते।
हाँ हाँ, क्या बात।
अहंकार मत करना, वो जो करवाता है वही होता है। वाल्मीकि रत्नाकर होते रामायण ना कह पाते, तुलसी पत्नी भक्ति में ही जीवन यापन कर जाते, रामानंद न सागर होते, Ram Katha ना दिखलाते, कलयुग में त्रेता झांकी के दर्शन कभी ना हो पाते।
हम्म। हम्म।
तो आखिरी पंक्ति संभालना, तो कवियों की तो कवियों की वाणी को प्रभु ने धरती पर गुंजाना था।
हम्म।
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था।
हम्म। आज्ञा का तो केवल एक बहाना था। बहुत अच्छे,
माता पिता की आज्ञा का तो केवल एक बहाना था।
राजेश चेतन जी को सुनकर सुनिश्चित तौर पर आपका मन खिल चुका होगा, किस प्रकार की रचना धर्मिता है आपने प्रत्यक्ष तौर पर देखी। अब मैं जिनको आमंत्रित करना चाहता हूं वो होते हैं श्री राजेंद्र कलकल। राजेंद्र कलकल जी के लिए मैं दो पंक्तियां निवेदित करना चाहूंगा कि लो चलन बद चलन हो गया, खत्म घर का अमन हो गया, प्यार ममता भरा आंगना आज संसद भवन हो गया, आज संसद भवन हो गया। राजेंद्र कलकल जी का।
पहले कुछ दोहे पढ़ देता हूँ, बाद में एक गजल सुना दूंगा।
बहुत बहुत स्वागत है
जी। समझाने के बाद भी छोड़ गया वो साथ,
समझाने के बाद भी,
समझाने के बाद भी छोड़ गया वो साथ, सबको लगती है सही अपनी अपनी बात।
क्या बात है, क्या
सबको लगती है सही अपनी अपनी बात।
बहुत बढ़िया।
आगे देखिए, गहराई का हो कहाँ, गहराई का हो कहाँ सूरत से अंदाज, गहराई का हो कहाँ सूरत से अंदाज, हर इंसान में है छुपे, हर इंसान में है छिपे जाने कितने राज।
गहराई का हो कहाँ, वाह, क्या बात है, क्या
हर इंसान में है छिपे जाने कितने राज,
राज, क्या कहने,
बहुत बढ़िया।
और दौलत रहा बटोरता अपनों से मुंह मोड़, दौलत रहा बटोरता अपनों से मुंह मोड़, चल देगा वो एक दिन यहीं खिलौने छोड़, चल देगा वो एक दिन यहीं खिलौने छोड़।
क्या बात है कलकल साहब, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
माँ के ऊपर तीन दोहे लिखे हैं अभी, मदर्स डे कुछ समय पहले गया था।
स्वागत है, बहुत
रिश्ते वो रहते नहीं एक वक्त के बाद, रिश्ते वो रहते नहीं एक वक्त के बाद, नहीं बदलती माँ कभी क्यों बदले औलाद, नहीं बदलती माँ कभी क्यों बदले औलाद।
रिश्ते क्यों
एक माँ की पीड़ा भला अब समझेगा कौन, एक माँ की पीड़ा भला अब समझेगा कौन, बेटा मिलता भी नहीं नहीं उठाता फोन, बेटा मिलता भी नहीं नहीं उठाता फोन।
अब समझेगा, बात है, क्या क्या संवेदना है भाई साहब।
ये आजकल के दौर में जो चल रहा है उसी से एक और है।
बहुत खूबसूरत।
मोबाइल से आजकल हो जग से संवाद, मोबाइल से आजकल हो जग से संवाद, रोज नए रिश्ते बने कहाँ रहे माँ याद, रोज नए रिश्ते बने कहाँ रहे माँ याद।
क्या बात है।
शुक्रिया। एक छोटी सी गजल पढ़ देता हूँ।
स्वागत है।
वो सवालात मुझ पर उछाले गए, चाह कर, वो सवालात मुझ पर उछाले गए, चाह कर भी न जो मुझसे टाले गए।
वो हम्म, क्या बात है।
वो सवालात मुझ पर उछाले गए, चाह कर भी न जो मुझसे टाले गए। था ये रोशन जहां रोशनी उनसे थी, था ये रोशन जहां, रोशनी उनसे थी, वो गए साथ उनके उजाले गए,
हम्म रोशनी, क्या बात है, क्या बात
भाई वाह, क्या बात
वो गए साथ उनके उजाले गए।
है, बहुत खूब।
बहुत खूब।
और खत तो यूं सैकड़ों मैंने उनको लिखे, खत तो यूं सैकड़ों मैंने उनको लिखे, जो भी दिल से लिखे वो संभाले गए,
तो, तो यूं सैकड़ों मैंने उनको,
वाले गए भाई वाह,
वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
जो भी दिल से लिखे वो संभाले गए। जी शुक्रिया। जब जुबां बंद थी रोटी मिलती रही, जब
भाई वाह,
जब जुबां बंद थी,
जुबां बंद थी रोटी मिलती रही, खोल दी मुंह के फिर तो निवाले गए, खोल
भाई वाह,
हाँ क्या बात है, क्या क्या व्यंग है, क्या व्यंग है,
दी मुंह के फिर तो निवाले गए।
भाई वाह,
शुक्रिया शुक्रिया।
क्या सटायर है भाई।
क्या कहने भाई वाह,
कल कल साहब, वाह, कहीं दोबारा कहें। हम्म,
ये बुज़ुर्गों के ऊपर है, जो बुज़ुर्गों की आजकल जो हालत हो रही है, तो आपने फिर से पढ़ने के लिए कहा है।
बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। हम्म
हाँ, जब जुबां बंद थी रोटी मिलती रही, जब जुबां बंद थी रोटी मिलती रही, खोल दी मुंह के फिर तो
हम्म
तो भाई वाह,
निवाले गए।
<laughs> क्या बात है, क्या क्या बात है।
भाई क्या क्या कहने
और खार राहों में गैरों ने डाले मगर, खार राहों में गैरों ने डाले मगर, दोस्तों के इशारों पे डाले गए,
गैरों ने डाले मगर,
भाई वाह,
क्या बात है, क्या बात है,
दोस्तों
भाई वाह,
क्या बात है।
के इशारों पे डाले गए।
भाई वाह,
और जग ने तारीफ जितनी भी मेरी सुनी, जग ने तारीफ जितनी भी मेरी सुनी, दोष उतने ही मुझ में निकाले गए, दोष उतने ही मुझ में निकाले गए।
हम्म हम्म वाह वाह,
और ये गज़ल का मक्ता है, अश्क पीकर जो गैरों के हंसते रहे, अश्क पीकर जो गैरों के हंसते रहे, लोग कल कल कहाँ वो निराले।
हंसते रहे,
ये थे राजेंद्र कलकल जी। राजेंद्र कलकल जी के बाद अब मैं जिनको आवाज़ देना चाहता हूँ वह एक ओजस्वी व्यक्तित्व के स्वामी, पुलिस सहायक पुलिस आयुक्त श्री आदेश त्यागी जी को मैं दो पंक्तियों के साथ आमंत्रित करना चाहूँगा। उन्हीं की शैली में, खेल रहे हैं फाग जो ना होली के लायक थे, खेल रहे हैं फाग जो ना होली के लायक थे, अरे गद्दी पे बैठे हैं वो जो गोली के लायक थे, गोली के लायक थे। तो जो गोली की भी भाषा समझाते हैं और लाठी की भी भाषा भी समझाते हैं और शब्दों की भाषा मर्यादा समझाते हैं, ऐसे आदेश त्यागी जी को मैं आमंत्रित करता हूँ। आदेश त्यागी जी।
देखिए, आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है और अब तो घर घर तिरंगा वाली बात हो गई है। चौबीस घंटे आप अपने घर पर तिरंगा लहरा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसी गुणधर्म के अंतर्गत एक मुक्तक अर्ज करता हूँ।
कि युग धर्मा चिर क्रांति निनादित झंझा का विस्तारण हूँ।
हम्म हम्म।
कि युग धर्मा चिर क्रांति निनादित, कि युग धर्मा चिर क्रांति निनादित झंझा का विस्तारण हूँ। युद्ध भूमि की ललकारों के शब्दों का उच्चारण हूँ। और भारत माँ को प्राण समर्पित करते हैं उन वीरों की, कि भारत माँ को प्राण समर्पित करते हैं उन वीरों की।
वीरों की।
शौर्य कथाओं का लेखक हूँ, बलिदानों का चारण हूँ। शौर्य
वाह वाह
वाह
कथाओं का
वाह, शौर्य कथाओं लेखक
वाह
लेखक हूँ,
हूँ, बलिदानों
वाह वाह
बलिदानों का चारण हूँ।
का चारण हूँ। क्या बात है त्यागी जी, वाह वाह,
बहुत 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 आभार है कि मुझसे मत पूछो क्यों अपने शब्दों में क्रंदन करता हूँ, कि मुझसे मत पूछो क्यों अपने शब्दों में क्रंदन करता हूँ। मैं बलिदानी सेनानी की मिट्टी को चंदन करता हूँ।
क्या बात है,
मैं कविता नहीं किया करता, कि मैं <coughs> कविता नहीं किया करता, वीरों का वंदन करता हूँ। जो लिपट तिरंगे में आए उनका अभिनंदन करता हूँ।
वाह वाह वाह,
जो
क्या
बहुत अच्छे, वाह
लिपट
बात है, क्या बात,
वाह वाह,
तिरंगे में आए उनका अभिनंदन करता हूँ।
उनका अभिनंदन करता हूँ। क्या बात,
<coughs> जो तिरंगे में लिपट कर आए, जो देश पर बलिदान हो गए, उनके जाने के बाद एक दृश्य देखिएगा, एक
स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत।
घनाक्षरी छंद
स्वागत।
कि करते हुए सफाई
हम्म,
पति संग चित्र दिखा, ये करते हुए सफाई पति संग चित्र दिखा, जिसमें थे खुश पति सजनी को देख के।
पति संग, हम्म हम्म
कि करते हुए सफाई पति संग चित्र दिखा, जिसमें थे खुश पति सजनी को देख के। उसने भी टीका बिंदी चाव से निहारे और रख दिया चित्र वहीं नथनी को देख के।
वाह वाह वाह,
हम्म हम्म,
कि करवा चौथ वाले दिन घर तो संवारा किंतु, कि करवा चौथ वाले दिन घर तो संवारा किंतु, चुप रही सुनी सी अलगनी को देख के।
घर तो
और आटा गूंदने को, कि आटा गूंदने जो चली सेनानी की विधवा तो,
हम्म हम्म,
हम्म,
कि आटा गूंदने जो चली सेनानी की विधवा तो, रुकी ना रुलाई आज छलनी को देख के, रुकी ना रुलाई आज छलनी को देख
सेनानी की विधवा तो, क्या बात है, क्या बात है, क्या
क्या बात है, वाह
के।
बात है, क्या
वाह वाह,
बहुत ये वास्तविकता है।
संवेदना है त्यागी जी, वाह वाह। रुकी ना रुलाई आज छलनी को देख के।
देखिए, हम शहादत के किस्से बहुत सुनते हैं, बहुत चीज़ें होती हैं, और अमृत महोत्सव है, आज़ादी का अमृत महोत्सव है, इसी परिप्रेक्ष्य में एक कविता।
स्वागत, बहुत बहुत स्वागत।
स्वागत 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 है, बढ़िएगा।
कि तू बच्चों का अधिनायक है, तू माओं का विश्वास अमर, तू बहनों का रक्षा बंधन, तू संकल्पों का सत्य समर, तू रणगाथाओं का नायक, कि तू रणगाथाओं का नायक, तू शौर्य कथाओं की थाती, तू सिंह रूप गर्जन तर्जन, तू अरिसेना का कुलघाती।
हम्म। हम्म हम्म।
वाह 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 वाह।
वाह वाह वाह।
तू रण कि तू सिंह रूप गर्जन तर्जन, तू अरिसेना का कुलघाती। तू है तो अचल हिमालय है,
हम्म तू है तो अचल हिमालय है।
तू है तो अचल हिमालय है, तू है तो पावन गंगा है, तू है तो धरती धानी है, तू है तो गगन तिरंगा है।
हम्म। तिरंगा है, वाह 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 वाह।
वाह वाह वाह।
तू है तो ईद दिवाली है, तू है तो क्रिसमस होली है, तू शांति काल का पुष्प पत्र, तू क्रांति काल की गोली है।
हम्म बहुत अच्छे, वाह वाह।
क्या बात है, ये अच्छी बात कही, वाह वाह वाह। हम्म।
तू सतत सजग सीमा प्रहरी, तू सतत सजग सीमा प्रहरी, तू है तो भारत भव्य अचल, तू अतुल कीर्ति संवाहक है, तू भारत का भवितव्य प्रबल।
क्या बात।
हम्म हम्म।
तू भारत का उठता मस्तक, कि तू भारत का उठता मस्तक, तू है तो है खुशहाल वतन,
भारत का उठता मस्तक।
हम्म।
तेरे सम्मुख नतमस्तक हूँ, तुझको मेरा शतबार नमन,
वाह वाह।
बहुत अच्छे, वाह वाह वाह।
तेरे सम्मुख नतमस्तक हूँ, तुझको मेरा शतबार नमन।
क्या बात है, क्या बात है त्यागी, बहुत बहुत सुंदर रचना आपकी।
बहुत खूब, बहुत खूब।
ये थे आदेश त्यागी जी। अभी लेते हैं एक छोटा सा अल्प विराम। अल्प विराम के बाद मिलते हैं फिर एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद सतमोला कवि चौपाल में।
सीएम साहब, हमारे तीस विधायक अपोजिशन पार्टी में चले गए, अब आप सीएम नहीं रहे।
तो अब नया सीएम कौन बन रहा है? Tell me.
सतमोला खाओ, कुछ भी पचाओ।
सतमोला कवियों की चौपाल में एक बार पुनः स्वागत है आपका। ब्रेक के बाद सतमोला कवियों की चौपाल में हमारे साथ एक देहरादून से शीतल हवा, उमस भरे भरे मौसम में जब शीतल हवा आती है तो वह कैसे मन आनंदित कर देती है, तो शीतल हवा का संदेश लेके आई हैं हमारे बीच में निर्मला पंत देहरादून से। जा जोरदार ताली के साथ हम स्वागत करें निर्मला पंत जी का।
नमस्कार, धन्यवाद सतमोला कवियों की चौपाल, धन्यवाद प्रवीण भाई जो इस मंच तक पहुंचाया। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगी क्योंकि ये स्वतंत्र, ये आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो मैं चार पंक्तियों से शुरू करूंगी, लेकिन मेरी मेन पोएम दूसरी होगी। और इतना ही कहूँगी कि ये तिरंगा हमारी आन बान और शान है, ये तिरंगा हमारी आन बान और शान है, पर जब जब ये तिरंगा लहराता है, वक्त मुझे मेरे दोनों शहीद भाइयों की याद दिलाता है।
स्वागत, स्वागत।
इसलिए ये कविता ना पढ़ के मैं दूसरी कविता पढ़ूंगी।
स्वागत।
और मेरी कविता है हाय बीबी। अक्सर आपने सबको बहुत सारे व्यंग करते सुना होगा और एक नारी होने के नाते मेरे मन में आया कि मैं भी कुछ पूछूं, तो मेरी कविता इस प्रकार है।
सीधी कविता।
क्या कोई आज मुझे यहाँ एक बात बता सकता है? क्या कोई आज मुझे यहाँ एक बात बता सकता है कि आखिर इन पुरुषों का हम महिलाओं पर व्यंग करके मन नहीं थकता है?
हम्म।
क्या इन पुरुषों का हम महिलाओं पर व्यंग करके मन नहीं थकता है? ये जितने भी पुरुष हैं, ये जितने भी पुरुष हैं, ये जो अपनी बीवियों पर व्यंग कसते हैं, कहीं ना कहीं उनके प्राण सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवियों पर ही बसते हैं।
बहुत अच्छा।
और हाँ, ये खास किस्म के पुरुष होते हैं। और हाँ, ये खास किस्म के पुरुष होते हैं जो दिखावा तो बिन बीबी खुश होने का करते हैं, परंतु वास्तविकता ये है कि उनके बिन हर पल आहें भरते हैं।
बहुत अच्छा, बहुत
ये हर बात पर बीबी पर जुमला कसते हैं। ये हर बात पर बीबी पर जुमला कसते हैं, जुमला कहते हैं, जैसे बीबी न हो किसी तानाशाह का अत्याचार सहते हैं। तो मेरे मन में एक प्रश्न आया, क्या वाकई ये सताए गए पुरुषों का वर्ग होता होगा? क्या वाकई ये सताए गए पुरुषों का वर्ग होता होगा? अगर हाँ, तो इनका घर तो बिन बीबी स्वर्ग होता होगा।
या
इनके घरों में, इनके घरों में शायद इनकी एक नहीं चलती, ऐसा मुझे लगता है इतना व्यंग सुनने के बाद। शायद इनके घरों में इनकी एक नहीं चलती, पर सच तो ये है कि बिन बीबी इनकी दाल भी नहीं गलती।
बहुत अच्छा,
ये बिन सोचे समझे, ये बिन सोचे समझे हर बात पर बीबी को के खिलाफ बोलते हैं। ये हर बिन सोचे समझे हर बात पर बीबी के खिलाफ बोलते हैं और दुनिया की बुरी से बुरी और खतरनाक चीज से उसे तोलते हैं।
हाँ
साहब, ये तुलना, ये बातें कहीं ना कहीं उसके मन में जहर घोलती हैं। समझिए कि ये बातें, ये तुलना कहीं ना कहीं उसके मन में जहर घोलती हैं, पर क्या करे, चुप रहती है, कुछ नहीं बोलती है। क्या वाकई, क्या वाकई बीबी इस बेवजह हंसी का पात्र है? मेरे मन में बहुत बार ये प्रश्न आता है कि क्या वाकई बीबी इस बेवजह हंसी का पात्र है, या फिर सिर्फ और सिर्फ एक पुरुष की आत्म संतुष्टि का साधन मात्र है।
बहुत
अच्छा ठीक है, अच्छा बुरा तो हर जगह होता है, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। देखिए, अच्छा बुरा तो हर जगह होता है, तो फिर बीबी के लिए सिर्फ और सिर्फ बुरा क्यों बोलते हो? देखिए, अच्छा बुरा तो हर जगह होता है, तो फिर बीबी के लिए सिर्फ और सिर्फ बुरा क्यों बोलते हो? बीबी शब्द का मजाक बनाकर हर जर, हर किसी को उसी तराजू में क्यों तोलते हो?
उस पर व्यंग के तीर चला के आप रह कैसे लेते हैं? ये बात भी मैं सोचती हूँ कि उस पर व्यंग के तीर चला के आप रह कैसे लेते हैं? बनाकर तो अर्धांगिनी लाए थे और किसी से भी तुलना कर देते हैं। दहाड़ते तो शेर की तरह हैं आप, दहाड़ते तो शेर की तरह हैं, मगर छवि भीगी बिल्ली की बताते हो। दहाड़ते तो शेर की तरह हो, मगर छवि भीगी बिल्ली सी बताते हो। सताते खुद हो साहब, और हर वक्त सताए गए हो, बस यही जताते हो। सच कहूं तो बचपन से अब तक, सच कहूं तो बचपन से अब तक मैंने एक पुरुष प्रधान समाज देखा है, जहां नारी पहले पिता, फिर भाइयों, कभी पति, कभी बेटों और कभी समाज की, उसके लिए बस रेखा ही रेखा है। हर बात पर व्यंग करके उसका मजाक बनाकर रख दिया है। हर बात पर मजा व्यंग करके उसका मजाक बनाकर रख दिया है। उसने बीवी बनकर आखिर क्या गुनाह कर दिया है? उसने बीवी बनकर आखिर क्या गुनाह कर दिया है? धन्यवाद।
ये थे निर्मला पंत देहरादून से। बहुत अच्छी इन्होंने एक विचारणीय व्यंग किस प्रकार के होने चाहिए उसके ऊपर बात करी। अब मैं आमंत्रित करता हूँ ओज से ओतप्रोत ओज की एक कविता हमारे बीच में श्रेष्ठ गीतकार अवधेश तिवारी जी दिल्ली से ही हैं, जहाँ जोरदार ताली के साथ हम स्वागत करें अवधेश तिवारी जी का।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अवधेश तिवारी भावुक नई दिल्ली से। आज़ादी का अमृत महोत्सव हम सब उल्लास के साथ मना रहे हैं। अमर शहीद चंद्रशेखर आज़ाद जी के भावों को अपने शब्दों में पिरोते हुए कुछ पंक्तियां निवेदित हैं कि जुल्मों सितम को अब नहीं हम और सहेंगे, जुल्मों सितम को अब नहीं हम और सहेंगे, भावुक वतन के वास्ते ही प्राण तजेंगे, जब तक रहेंगे जिंदा सौ बार कहेंगे, आजाद थे आजाद हैं आजाद रहेंगे, आजाद थे आजाद हैं आजाद रहेंगे।
बहुत बहुत बहुत
वाह वाह वाह
अपने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के लिए कुछ पंक्तियां निवेदित हैं। तीन रंग का अपना तिरंगा, स्वच्छ पवित्र है जैसे गंगा।
वाह।
अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आंखों का तारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आंखों का तारा।
केसरिया की अपनी कहानी, इसको कहते रंग बलिदानी। केसरिया की अपनी कहानी, इसको कहते रंग बलिदानी। कुर्बानी की राह दिखाए, जाने ये भूमंडल सारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आँखों का तारा। श्वेत रंग हमको बतलाता, शांति हमारा ध्येय हो भ्राता। मानवता को रहो समर्पित, द्वेष भाव का तोड़ो कारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आँखों का तारा। हरा रंग समृद्धि वाला, श्रम का पोषक बड़ा निराला। हरा रंग समृद्धि वाला, श्रम का पोषक बड़ा निराला। सारा देश खुशहाल बना दे, तब होगा प्रण पूर्ण हमारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आँखों का तारा।
बहुत बहुत
सौर चक्र का अलग विधान, सौर चक्र का अलग विधान, वीरों का है यही निशान। सदा बढ़ो उन्नति पथ पर, आशा करता देश हमारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आँखों का तारा। अपना तिरंगा जान से प्यारा, हम सबकी आँखों का तारा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
ये थे अवधेश तिवारी जी। अवधेश तिवारी जी, आपका बहुत बहुत आभार। आपकी एक श्रेष्ठ रचना हमें प्राप्त हुई हमें इस कार्यक्रम को। और अब बढ़ते हैं अगले कवि की ओर। अवधेश तिवारी जी के बाद अब मैं जिस एक मशहूर शायर को आप मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, उनके बारे में दो पंक्तियां मुझे अपने पिताजी की ही ध्यान आ रही हैं। कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, चुभन सुई घुटन धागा लबों को सी लिया मैंने, लबों को सी लिया मैंने।
हाँ क्या क्या बात,
अरुण साहिबाबादी जी।
आ, सबसे पहले जो है मैं कुछ रूमानी क़तात पढ़ रहा हूँ, देखिएगा।
अच्छा सर,
कसमसाती हूँ मैं, तिल मिलाती हूँ मैं, और कितना ही गुस्सा जताती हूँ मैं।
क्या कहना, बहुत खूब,
जोर पूरा मगर तब लगाती नहीं, जोर पूरा मगर तब लगाती नहीं, जब कलाई को उससे
वाह,
आहा वाह,
छुड़ाती हूँ मैं, जब कलाई को उससे छुड़ाती हूँ मैं।
बहुत अच्छे, क्या कहना सर, वाह वाह,
और देखें, ये भी रूमानी कथा है।
बहुत खूब, शाह,
चूमता है मुझे, पैर छूता है वो,
आहा हा हा
क्या बात है,
और उससे कई तोहफे पाती हूँ मैं।
आहा,
बहुत खूब,
है मज़ा इतना उसके मनाने में के, है मज़ा इतना उसके मनाने में के, बेवजह भी कभी रूठ
क्या कहना,
बहुत अच्छे, बहुत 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 अच्छे, बहुत
जाती हूँ मैं, बेवजह भी कभी रूठ जाती हूँ मैं।
बहुत अच्छे, वाह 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 वाह, क्या कहना,
और देखिए,
शाह,
इस वजह से बहुत गम उठाती थी वो, इस तरह से मुझे तोहफा लाती थी वो। चंद पैसे ही माँ उसको देती थी पर, चंद पैसे ही
वाह,
नीचे करो, इसे नीचे करो।
माँ उसको देती थी पर, मेरी खातिर इन्हें भी बचाती थी वो,
आहा हा हा वाह वाह,
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
मेरी खातिर इन्हें भी बचाती थी वो।
क्या कहना है,
और देखें, ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। अपने हाथों से उसने उठाया मुझे, उसके छूने से बिजली सी लहरा गई।
क्या बात है, वाह,
कल मेरी जिससे गलती से टक्कर हुई,
आहा हा हा
आहा,
कल मेरी जिससे गलती से टक्कर हुई, आज रस्ते में खुद उससे टकरा गई,
वाह बहुत बहुत
क्या मुलाकात हुई, वाह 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 वाह,
आज रस्ते में खुद उससे टकरा गई।
बहुत खूब,
और देखिएगा, एक मैं जो है माँ पर सुना देता हूँ आपको।
स्वागत,
गजल गजल गजल।
जैसे तस्वीर कोई सजाती रही, वो मुझे देख कर मुस्कुराती रही। मैं अभी सिर्फ बच्चा था पर मेरी माँ, मैं अभी सिर्फ बच्चा था पर मेरी माँ मुझको ख्वाबों में दूल्हा बनाती रही, मुझको ख्वाबों में दूल्हा बनाती रही।
बहुत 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 बहुत
और ये भी माँ पर है। मेरी खातिर वो खुद को सताती रही, ठंडे पानी के छींटे भी खाती रही।
बहुत बस
माँ को बारिश में छाता थमाया तो वो, माँ को बारिश में छाता थमाया तो वो सारा मेरी तरफ ही झुकाती रही।
बहुत ठीक। ये थे ये थे हमारे बीच में अरुण साहिबाबादी जी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
अरुण साहिबाबादी जी आ, बहुत ही श्रेष्ठ शायर हैं और आ,
इसी क्रम में हमारे बीच में यहाँ पर सुप्रिया सिंह वीणा जी बैठी हैं। मैं उनसे निवेदन करता हूं कि अपनी कविताओं के साथ हमसे जुड़े, हमारे दर्शकों से जुड़े। आप उनका तालियों के साथ स्वागत कीजिए, सुप्रिया सिंह वीणा जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं गज़ल का एक मतला और दो शेर से शुरुआत कर रही हूँ।
जी।
ज़िंदगी तुझको यूं जिया मैंने, ज़िंदगी तुझको यूं जिया मैंने, दिल गमों का दुखा दिया मैंने।
हाँ हाँ, क्या बात, वाह क्या बात, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे भाई, बहुत बढ़िया,
शुक्रिया। दिल गमों का दुखा दिया मैंने, दिल पे जितने भी गम के पत्थर थे, दिल पे जितने भी गम के पत्थर थे, फूल सबको बना दिया मैंने।
वाह, बहुत अच्छे,
शुक्रिया। फूल सबको बना दिया मैंने, दास्तां दर्द की सुनाने को, दास्तां दर्द की सुनाने ज़माने को, खुद को शायर बना
वाह भाई वाह, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा, क्या बात,
वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है।
लिया हमने, खुद को शायर बना लिया हमने।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई,
बहुत बहुत धन्यवाद। और एक मुकम्मल गज़ल सुना रही हूँ।
बहुत प्यारा जी।
स्वागत स्वागत।
मौत का सामना किया जाए, मौत का सामना किया जाए, जिंदगी आ तुझे जिया
वाह वाह वाह
बहुत अच्छे
जाए,
वाह वाह,
भाई, बहुत अच्छे,
दिया जाए।
क्या बात है।
जिंदगी आ तुझे जिया जाए।
बहुत अच्छे।
कब तलक कब तलक छाँव में कयाम करे, कब तलक छाँव में कयाम करे, धूप को हम सफर किया
वाह भाई, बहुत प्यारा,
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
जाए,
बहुत बढ़िया,
बहुत अच्छे।
धूप को हम सफर किया जाए। और ये अपने लिए कही है मैं, मैंने ये शेर, देखिएगा कि कैसे दिल को सुकून हासिल हो, कैसे दिल को सुकून हासिल हो, क्या कहा जाए क्या किया
जी जी, क्या बात,
वाह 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 वाह
बहुत
जाए,
वाह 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 वाह,
प्यारा, बहुत प्यारा,
क्या कहा जाए क्या किया जाए।
बहुत अच्छे।
और ऐसे स्थिति में जब मन में विद्रोह आता है तब एक शेर आया कि वो जो औरों को दर्द देते हैं,
बहुत अच्छे। हम्म
हाय बहुत शुक्रिया बहुत।
हम्म,
वो जो औरों को दर्द देते हैं, दर्द उनको भी कुछ दिया
दिया जाए।
वाह, बहुत खूबसूरत,
बहुत अच्छे,
क्या बात है, क्या
जाए।
वाह, बहुत प्यारा भाई, वाह।
बात है, क्या बात।
शुक्रिया कि दर्द उनको भी कुछ दिया जाए।
बहुत अच्छे
और गजल का मक्ता कि और कुछ भी और कुछ गर नहीं तो ए वीणा, और कुछ गर नहीं तो ए वीणा, चाक दामन को ही सिया
जी।
वाह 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 वाह
जाए,
क्या बात,
वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
चाक दामन को ही सिया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया।
क्या बात है भाई, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे
और एक गज़ल का मतला और दो शेर और मैं कहना चाह रही हूँ कि सहारा ढूंढ मत ए दिल, सहारा मार डालेगा, सहारा
जी।
ढूंढ मत दिल सहारा मार डालेगा, भंवर से बच भी निकला तो किनारा मार डालेगा, भंवर से बच भी निकला तो किनारा मार डालेगा।
बहुत अच्छे भाई, बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छे।
एक मतलब और एक शेर कहना चाह रही हूँ कि भावना में बनावट नहीं चाहिए, भावना में बनावट नहीं चाहिए, मन में कोई मिलावट
हम्म।
बहुत खूब, बहुत खूब, वाह।
नहीं चाहिए, मन में कोई मिलावट नहीं चाहिए।
बहुत अच्छे भाई,
कश्मकश में जली, कश्मकश में जली, कश्मकश में जली जिंदगी आज तक, अब मुझे कुछ सजावट नहीं चाहिए, अब मुझे कुछ सजावट नहीं चाहिए।
बहुत अच्छे भाई,
हाथ थामे रहो, हाथ थामे रहो, हाथ थामे रहो, तुम यूं ही सदा, अब मुझे कुछ बनावट नहीं चाहिए, अब मुझे कुछ बनावट नहीं चाहिए।
बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे भाई,
शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
इनके बाद अब मैं जिनको आमंत्रित करना चाहूँगा वो होते हैं हमारे बीच में, शामली से हमारे बीच में पधारे हैं वसीम झिंझानवी जी। वसीम झिंझानवी जी बहुत अच्छे शायर हैं और शामली एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर गुड़ की बड़ी खुशबू उड़ती उड़ती आती है। मुझे ऐसी आशा है कि आपकी गज़लों में भी गुड़ की महक होगी।
बिल्कुल।
जहाँ जोरदार ताली के साथ हमसे।
नाज़रीन आदाब, नमस्कार। कवियों की चौपाल में आज मैं वसीम झिंझानवी शामली उत्तर प्रदेश से आदरणीय प्रवीण जी का मैं आभारी हूँ और तोमर जी का शुक्रिया अदा करता हूँ। यहाँ से बात शुरू करता हूँ, कहता हूँ कि hindu मुस्लिम का ये दुलारा लगता है,
आहा हा हा।
hindu मुस्लिम का ये दुलारा लगता है, hindu मुस्लिम का ये दुलारा लगता है, हमको तिरंगा जान से प्यारा लगता है, हमको तिरंगा जान से प्यारा लगता है, हमको तिरंगा जान से प्यारा लगता है।
बहुत बहुत
सरहद के उस पार भला हम क्यों जाएं, सरहद के उस पार भला हम क्यों जाएं, सरहद के उस पार भला हम क्यों जाएं, हिंद का जर्रा जर्रा प्यारा लगता है, हिंद का जर्रा जर्रा प्यारा लगता है।
बहुत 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 बहुत
बहुत शुक्रिया हाज़रीन महफिल। मेरे हिंदुस्तान की खूबसूरती, छोटी सी एक कविता मैं कहता हूँ कि हम मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम, मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम, हसीनों के दिल पे हुकूमत करो तुम, जो होगी मोहब्बत तो चाहत भी होगी, लबों पर तुम्हारे सदाकत भी होगी, मोहब्बत से खिलती है कलियां वफा की, मोहब्बत से बढ़ती है अज़मत हया की, मोहब्बत से होती है दुनिया मुनव्वर, मोहब्बत है जीने का अनमोल जेवर, मोहब्बत का अगर ये ख़जाना ना होता, ये दुनिया ना होती, ज़माना ना होता, जवां दो दिलों की तमन्ना हुई है, मोहब्बत से पैदा ये दुनिया हुई है, कभी भी ना इससे बगावत करो तुम, मोहब्बत की दिल से हिफाजत करो तुम, हसीनों के दिल पे हुकूमत करो तुम, मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम, मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम।
बहुत बहुत
बहुत शुक्रिया। कहता हूँ कि मोहब्बत से फूलों पे आई जवानी, मोहब्बत से बनती है दिल की कहानी, मोहब्बत के जलवे लुटा दो यहाँ पर, वफाओं के दीपक जला दो यहाँ पर, तराना मोहब्बत का ज़िंदा रहेगा, फसाना मोहब्बत का ज़िंदा रहेगा, है कायम मोहब्बत से किस्से वफा के, मोहब्बत से रोशन है रिश्ते हया के, है कायम मोहब्बत से किस्से वफा के, मोहब्बत से रोशन है रिश्ते हया के, मोहब्बत से दीवाने मिलते रहेंगे, ये गुल ज़िंदगानी में खिलते रहेंगे, जवां हो गए हो शरारत करो तुम, जवां हो गए हो शरारत करो तुम, मोहब्बत पे अपनी इनायत करो तुम, हसीनों के दिल पे हुकूमत करो तुम, मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम, मेरा मशवरा है मोहब्बत करो तुम।
वाह वाह, बहुत सुंदर।
और एक बंद और एक मुख्तक में एक और एक गीत का पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ।
जी इनायत इरशाद।
कहता हूँ कि गुजारिश तुमसे है ये यार, गिरा कर नफरत की दीवार, मोहब्बत कर लेना है, मोहब्बत कर लेना, गुजारिश तुमसे है ये यार, गिरा कर नफरत की दीवार, मोहब्बत कर लेना है, मोहब्बत कर लेना।
छोटा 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 बंद।
और मोहब्बत में क्या क्या है मुलाहिज़ा फरमाए। कहता हूँ कि मोहब्बत फूल है खुशबू है, मोहब्बत हिंदी उर्दू है, सदा सर चढ़ के बोला है, मोहब्बत ऐसा जादू है, उठी जब शाहों की तलवार, इसी ने काटे सबके वार। मोहब्बत कर लेना है, मोहब्बत कर लेना है, मोहब्बत कर लेना। और आखिरी पंक्तियाँ कहता हूँ कि मोहब्बत भूख न देखे प्यास, मोहब्बत पाकीज़ा एहसास, मोहब्बत भूख न देखे प्यास, मोहब्बत पाकीज़ा एहसास, मोहब्बत मुरली की धुन है, मोहब्बत राम का है बनवास, मोहब्बत के रास्ते पुरखार, मोहब्बत जख्मों का उपचार, मोहब्बत कर लेना है, मोहब्बत कर लेना।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
बहुत धन्यवाद सर।
आ, वसीम जी, जो आपने इतनी शायरी सुनाई, इतने आपने गीत सुनाया, गज़ल सुनाई, बस एक चीज़ में असहमति है, वो ये है कि राम का वन में जाना वो मोहब्बत नहीं थी, वो एक ध्येय पथ था, सुपथ था। जो राजेश चेतन जी ने कविता की, राम वन गमन तो जाना, जो आदेश दिया तो वो एक बहाना था उन्होंने आसुरी शक्तियों को मिटाना था।
जी।
मोहब्बत, प्रेम का जो रास्ता है वो अलग है, क्योंकि ये सतमोला कवि की चौपाल सत्य के रास्ते पर चलते बातें करता है। आपकी रचना बड़ी उम्दा थी, आपकी जो मुरली की जो बात थी वो भी एक स्वीकार्य हो सकती है, लेकिन वन गमन, वन जाना वो एक अलग जो था। रामायण वाल्मीकि का तो जो था, जो उन्होंने साक्षात जो देखा वो गलत हो जाएगा। वसीम झिंझानवी जी के बाद अब मैं जिनको आमंत्रित करना चाहता हूँ, हमारे वरिष्ठ साथी, मेरे बड़े भाई सरदार हरकीरत सिंह ढींगरा जी नोएडा से हमारे बीच में हैं। बहुत संजीदगी की आप कविता करते हैं, बहुत ही शानदार। अभी मेरे हाथ में उनकी पुस्तक है चिकनी चुपड़ी। चिकनी चुपड़ी बहुत ही श्रेष्ठ पुस्तक है और कविताओं की खिचड़ी तक इन्होंने, मतलब कविताओं की खिचड़ी नहीं, खिचड़ी सब तो, लेकिन इन्होंने अपने को आ, कमतर मानते हुए भी इनकी जो रचनाएं हैं बड़ी श्रेष्ठ हैं। भुट्टा सौगात बरसातों की, भीगे मौसम की, खुशबू गर्म भुट्टे की, नींद उड़ा दे अलसाए सोते की। इस प्रकार की जो बातें हैं बड़ी मौलिक बातें हैं, चिंतन की बातें करते हैं। तो मैं आदर के साथ सादर आमंत्रित करना चाहूँगा सरदार हरकीरत सिंह ढींगरा जी को संक्षिप्त काव्य पाठ के लिए।
नमस्कार।
प्रवीण जी ने जैसे बोला है, मैं बहुत अदना सा कवि हूँ और बहुत हल्की फुल्की कविताएं लिखता हूँ और मेरी जो चिकनी चुपड़ी किताब है उसमें भी बिल्कुल रोज़मर्रा के एक्सपीरियंसेस के ऊपर, मनोभाव के ऊपर मेरी सारी कविताएं होती हैं। तो जो कविता मैं पढ़ने जा रहा था उसी का जिक्र प्रवीण आर्य जी ने कर दिया, तो मैं वही कविता से अपने काव्य पाठ शुरू करता हूँ।
स्वागत।
और मैं वही प्लान करके आया था।
स्वागत है सर,
सावन का महीना चल रहा है, बारिश हो रही है और बारिश में भुट्टा हो गया, छतरी हो गई, तो इन्हीं चीज़ों के ऊपर मैंने कुछ कविताएं लिखी हैं।
स्वागत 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 स्वागत
स्वागत है।
तो मैं दो कविताएं आपके सामने पेश करूंगा।
स्वागत।
जी जी जी।
तो मैं शुरुआत करता हूँ, भुट्टा सौगात बरसातों की।
हम्म।
क्या बात,
भुट्टा सौगात बरसातों की, भीगे मौसम की, खुशबू गरम भुट्टे की,
हम्म।
वाह वाह
नींद ही उड़ा दे अलसाए सोते की।
क्या बात है,
वाह वाह
मस्त मौसम में बारिश का होना, मस्त मौसम में बारिश का होना, खुद खड़े होकर भुट्टा बुनवाना,
वाह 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 वाह,
वाह,
खुद खड़े होकर भुट्टा बुनवाना, वो भुट्टे वाले को बोलकर अच्छे से ज़्यादा नमक नींबू मसाला लगवाना।
हम्म, वाह।
मुंह के पास लाते ही, मुंह के पास लाते ही गरम महक और भाप का एक नशा सा हो जाना।
वाह वाह।
दूधिया भुट्टे को खाना, उसकी मिठास को चूसना, दूधिया भुट्टे को खाना, उसकी मिठास को चूसना, अपना ख़त्म होने के बाद दूसरों की तरफ तकना,
हम्म हम्म। <laughs>
हाँ, क्या बात है, क्या सच्ची बात कही वीर जी।
अपना ख़त्म होने के बाद दूसरों की तरफ तकना, दांतों में फंसे चंद दानों को कुरेदना खुरचना।
बहुत बढ़िया,
हम्म।
एक अदद भुट्टे की बस इतनी है कहानी, एक अदद भुट्टे की बस इतनी है कहानी, खाओ और सुनाओ सब अपनी जुबानी। तो ये मेरी भुट्टे के ऊपर एक्सपीरियंसेस
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
के बेसिस पे मेरी कविता थी और बहुत हल्की फुल्की कविता थी।
बहुत बढ़िया।
तो इसके बाद एक मैं अपनी कविता, ये मैंने लॉकडाउन में लिखी थी जब पहला लॉकडाउन हुआ था, कि अब बाहर, बाहर तो जाना नहीं है तो छतरी की क्या ज़रूरत है।
स्वागत स्वागत स्वागत।
तो मेरी कविता का शीर्षक भी उसी तरह का है, छाता तो नहीं ढूंढूंगा मैं।
हम्म।
क्या बात,
इस बरस जब पानी बरसेगा, छाता तो नहीं ढूंढूंगा मैं। बैठ बालकनी में घर की मैली यादों को धो लूंगा। आसमां के पनघट पर जब जमघट बदलियां करेंगी, आसमां के पनघट पर जब जमघट बदलियां करेंगी, कुछ आकृतियां बन बिगड़ेंगी, कुछ बिगड़ के फिर बनेंगी।
हम्म।
विचलित मन फिर से कुछ खोजेगा, विचलित मन फिर से कुछ खोजेगा, अतीत की गली में मन इधर उधर यूं ही विचरेगा।
वाह
बात पुरानी लगती है बरसात के मौसम में, जब तेज हवाएं चलती थी छतरी उल्टी हो जाती थी, जब तेज हवाएं चलती थी छतरी उल्टी हो जाती थी, तब बारिश की ठंडी बौछार मन को हर्षित कर जाती थी।
आहा।
ये हर एक के साथ होता है, बारिश में छतरी उल्टी हो जाती है तो बौछार पड़ती है तो बड़ी सुखद अनुभूति होती है।
जी,
जब तेज हवाएं चलती थी, छतरी उल्टी हो जाती थी, तब बारिश की ठंडी बौछारें मन को हर्षित कर जाती थी। मन कहता है ये उन्माद समा यूं ही मोहक सा बना रहे, ठंडी बयार कुछ और चले, सौंधी खुशबू मन आन बसे।
वाह।
ठंडी बयार कुछ और चले, सन सौंधी खुशबू मन आन बसे। अब भी काली घनघोर घटा, अब भी काली घनघोर घटा घिर घिर कर जब जब आती है, मानस पटल में मेरे वो अतीत की सुंदर यादों की अनुभूति दे जाती है।
आहा हा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत। ये थे हमारे
लास्ट की दो पंक्तियां हैं। इस बरस भी जब पानी बरसेगा, छाता तो नहीं मैं ढूंढूंगा, छाता तो नहीं मैं ढूंढूंगा।
जी, हाँ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ये थे सरदार हरकीरत सिंह ढींगरा जी। सरदार हरकीरत सिंह ढींगरा जी के बाद अब मैं जिनको आमंत्रित करना जा रहा हूँ वो होते हैं श्री राकेश अरोड़ा, अपने नोएडा से ही हैं। बहुत ही श्रेष्ठ संजीदगी बड़ी कविता पढ़ते हैं, बोलते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आ, अभी निर्मला पंत जी ने जो कविता पढ़ी थी पत्नी के ऊपर, उनके आ, अंतर रेखा जो खींची थी, एक दूसरी रेखा खींचने का प्रयास कर रहे हैं श्री राकेश अरोड़ा जी। जोरदार ताली के साथ राकेश अरोड़ा जी का हम स्वागत करें।
नमस्कार। <laughs> कवियों की इस चौपाल में जो मेरा आज का पहला एक्सपीरियंस है, उसके लिए प्रवीण भाई को बहुत बहुत धन्यवाद मुझे इस अवसर देने के लिए। तो निर्मला पंत जी ने तो अपनी महिलाओं की जो व्यथा कही, वो एक व्यथा थी उनके अनुसार। अब मैं जो बात करने जा रहा हूँ कि किस तरह से पुरुष और स्त्री बरसों जब अपनी ज़िंदगी बिताते हैं, 25 साल, 30 साल, 35 साल, उसके बाद क्या होता है।
स्वागत।
मैं बूढ़ा हो चला हूँ, तू भी बूढ़ी हो रही है।
हम्म।
आहा हा हा हा
क्या बात है,
मैं बूढ़ा हो चला हूँ, तू भी बूढ़ी हो रही है। छोड़ बच्चों को आप बैठ दो पल बिता लें,
क्या बात है,
आहा हा हा।
छोड़ बच्चों को आप बैठ दो पल बिता लें, वक्त ख़राब ना कर यादों की चादर बिछा लें।
क्या बात है,
हम्म
वाह।
तेरे गालों की लाली झुर्रियों में समा रही है, तेरे गालों की लाली झुर्रियों में समा रही है, मेरी आंखों की रोशनी भी अंधेरे में जा रही है।
हम्म हम्म।
मैं भागता रहा, मैं भागता रहा, रुका नहीं जवानी के जोश में। मैं भागता रहा, रुका नहीं जवानी के जोश में, तू भी चलती रही बिना रुके बाजार के शोर में।
आहा हा
वाह,
अब मेरे लिए गई जवानी, अब मेरे लिए गई जवानी किसी काम की नहीं, अब मेरे लिए गई जवानी किसी काम की नहीं, ये बाजारों की रौनक तेरे भी किसी काम के नहीं।
आहा हा हा।
हर शख्स पूछता है मेरी और तेरी तबीयत के बारे में, हर शख्स
क्या बात,
एक गजल पढ़नी है, गजल पढ़नी है अभी, गजल पढ़नी है, गजल अभी अभी पढ़ा दूंगा।
पूछता है मेरी और तेरी तबीयत के बारे में, लगता है जैसे पूछता है जहाँ से रुखसती के बारे में।
आप बैठ मेरे पास, आप बैठ मेरे पास, मुझको फिर तुझसे गर्माहट मिलेगी।
हाँ चलो कोई बात नहीं,
वाह।
आप बैठ मेरे पास, मुझको फिर तुझसे गर्माहट मिलेगी। इस बार उसमें सरूर तो नहीं, खुदा की इबादत मिलेगी।
वाह।
आप बैठ, दोहरा लें फिर फिर से कुछ गिले शिकवे ज़िंदगी के। जा मत उठ के खोल दे राज तेरी और मेरी ज़िंदगी के। फ़िक्र ना कर, फ़िक्र ना कर, बुढ़ापे के बाद हम फिर तारे बन जाएंगे। आसमान की चादर होगी और उसमें हम टिमटिमाएंगे। ये पंक्तियाँ थी जब हम मोहब्बत के आखिरी मुकाम पर अपनी पत्नी के साथ पहुंच जाते हैं। अब मोहब्बत का सिलसिला वसीम जी ने शुरू किया है तो उसको थोड़ा सा मैं भी और बढ़ाता हूँ।
जी।
स्वागत।
जी स्वागत है सर, इरशाद।
मोहब्बत को समझने की हर कोई दावेदारी करता है, मोहब्बत को समझने की हर कोई दावेदारी करता है, मोहब्बत को समझाने की हर कोई हिमाकत करता है, मोहब्बत को करने की हर कोई वकालत करता है, मोहब्बत को करने में हर कोई किफ़ायत करता है।
क्या बात, वाह। वाह।
मोहब्बत दीवानगी नहीं, मोहब्बत दीवानगी नहीं, खुदा की बख्शी नियामत है।
आहा, क्या बात, बेशक।
मोहब्बत इबादत नहीं, ये गरूर की कयामत है।
वाह।
मोहब्बत की कोई हद नहीं, इसकी कोई सरहद भी नहीं।
वाह।
मोहब्बत की कोई हद नहीं, इसकी कोई सरहद भी नहीं। मोहब्बत कोई मज़हब नहीं, इसका कोई आका भी नहीं।
वाह।
मोहब्बत के खेल में जिस्म और दिमाग का कोई काम नहीं।
वाह।
मोहब्बत के खेल में जिस्म और दिमाग का कोई काम नहीं। मोहब्बत में रूह के साथ रूहानी होना कोई बड़ी बात नहीं।
वाह।
मोहब्बत के नाम पर जान लेना और जान देना गवारा नहीं।
वाह।
मोहब्बत के नाम पर मज़हब और जात का बंटवारा भी नहीं। मोहब्बत दो तरफा नहीं होती, गर होती तो फूल खुशबू ना देता।
आहा,
मोहब्बत में उम्मीद नहीं होती,
वाह,
मोहब्बत दो तरफा नहीं होती, गर होती तो खुशबू ना देता। मोहब्बत में उम्मीद नहीं होती, गर होती तो चांद चांदनी ना देता।
क्या बात,
झुक जाऊं गर इसके सजदे में, मिट जाऊं गर इसके एहसास में, मिल जाएगा मुझे रास्ता, खुल जाएगा मेरा किस्सा उसके प्यार में।
वाह।
मोहब्बत की राह पर चल तो सही, मोहब्बत की राह पर चल तो सही, वापसी का कोई काम नहीं। मोहब्बत में सांसें ले तो सही, या क़यामत का कोई नाम नहीं।
वाह।
तू ना हो, तू ना हो तेरी खुशबू बिखर जाएगी, तेरा एहसास सबको हो जाएगा।
वाह,
तेरी याद में आंख भी नम हो जाएगी, तेरा प्यार तो परवान चढ़ जाएगा।
बहुत
खुदा भी लग जाएगा तेरी ताजपोशी में, खुदा भी लग जाएगा तेरी ताजपोशी में कि तेरे जैसा शख्स कहाँ। शख्सियत तेरी मिट जाएगी खुदा में, फिर तू कहाँ और वो कहाँ। Thank you.
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बड़ी अच्छी बात।
ये थे राकेश अरोड़ा जी। सतमोला कवियों की चौपाल में आपका स्वागत मैं सबका पहले कर ही चुका था। सतमोला कवियों की चौपाल में ये बहुत ही हमारे लिए सौभाग्य का विषय रहा कि श्रेष्ठ कवि हमारे बीच में रहे। और सतमोला कवियों की चौपाल का ये जो आप निरंतर प्रवाह देख रहे हैं, ये ऐसे ही चलता रहेगा यदि आप का हमें सहयोग मिले। आप स्वेच्छा से यदि आप हमारे सतमोला कवियों की चौपाल में आजीवन सदस्य बनना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं nine seven triple one eight two one eight three. Scroll पे, tv स्क्रॉल पे चल रहे नंबर nine seven one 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 eight two one eight three. Satmola कवियों की चौपाल में अगले रविवार फिर मिलते हैं ज्येष्ठ और श्रेष्ठ कवियों के साथ। नमस्कार। हमारे बीच में अनिल मित्तल जी हैं, आप शुभकामना संदेश दें सतमोला कवियों चौपाल के लिए।
नमस्कार, मैं अनिल मित्तल, चेयरमैन सतमोला ग्रुप। सतमोला कवियों की चौपाल के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज बड़ा खुशी का आ, मौका है कि आज सतमोला कवियों की चौपाल में आदरणीय महेंद्र सिंह बिट्टा जी आए हैं, उनका आशीर्वाद मिला हमारे को, तो बहुत सौभाग्य की बात है। आज और अगले महीने अठारह पाँच पाँच पंद्रह अगस्त को हम लोग अपने अठारह वर्ष पूरे कर रहे हैं सतमो सतमोला कवियों की चौपाल के। तो ये बहुत मतलब मेरे लिए तो एक विश्वास नहीं होता मेरे को कि जब मैं अठारह साल पहले सतमोला में से जुड़ा कवियों की चौपाल से, तो ये सफ़र इतना लंबा जाएगा। लेकिन प्रवीण आर्य जी की मेहनत से और लगन से ये सब पॉसिबल हो पाया। और सतमोला परिवार बहुत जुड़ कर इसके साथ खुश है कि देश के नए नए कवियों को इस प्लेटफॉर्म पे मौका मिलता है। और मैं बिल्कुल भरोसा दिलाता हूँ कि ये प्रोग्राम जब तक मैं हूँ जब तक ये चलता रहेगा और बहुत जल्द सिल्वर जुबली भी पूरी करेगा। धन्यवाद।
हर पल मस्ती और रंगीन विद सतमोला नमकीन। इससे बेटर है नथिंग सतमोला नमकीन। डिफरेंट टेस्ट है बेमिसाल, पनीर भुजिया भी कमाल। इसके टेस्ट के सब शौकीन हाँ सतमोला नमकीन।
सतमोला स्वीट्स एंड नमकीन, इससे बेटर है नथिंग।
हाँ सतमोला नमकीन।